Hello guys, welcome on my YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं दसवीं और बारहवीं की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 11 अप्रैल से होगा। और वीडियो के अंत तक बने वीडियो में हम बात करेंगे कि इस बार जो है वो जो दसवीं और बारहवीं का रिज़ल्ट कब तक आ सकता है और इस बार किस तरह से जल्दी रिज़ल्ट आने के जो चांसेस हैं उसके बारे में बात करेंगे। term 2 के रिज़ल्ट के बारे में बात कर रहे हैं हम। तो इसमें आप देख सकते हैं 11 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है ये। और धर्मशाला हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड दसवीं और बारहवीं कक्षा के नियमित और एसओएस परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 11 अप्रैल से शुरू करेगा। बोर्ड ने प्रतिनियुक्ति किए गए अध्यापकों को अपनी उपस्थिति दर्ज करवाने के लिए निर्देश दिए हैं। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के सचिव डॉक्टर विशाल शर्मा ने बताया कि शिक्षा बोर्ड की ओर से मार्च 2023 में संचालित की गई दसवीं और जमा दो की नियमित term 2 की परीक्षाओं और राज्य मुक्त विद्यालय एसओएस की दसवीं और जमा दो की कक्षाओं के विभिन्न विषयों की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 11 अप्रैल से शुरू होगा। प्रदेश भर में 43 जो है एवेल्युएशन सेंटर बनाए गए हैं। तो इस बार अगर हम बात करते हैं तो एवेल्युएशन जल्दी स्टार्ट हो रहा है। पिछली बार जो इलेक्शन की वजह से थोड़ा लेट हो गया था, तो इस बार जल्दी एवेल्युएशन स्टार्ट हो रहा है क्योंकि कुछ एक जो स्टूडेंट्स होते हैं उन्होंने बाकी जो एग्ज़ाम्स होते हैं वो देने होते हैं, तो इसके लिए इस बार जो है जल्दी जो रिज़ल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है एचपी बोर्ड द्वारा। तो इसमें 43 इवैल्यूएशन सेंटर्स बनाए जा रहे हैं और स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है इस बार की जो अपॉइंट किए जाएंगे उनको जो पेपर चेक करने हैं। और ज़्यादा इवैल्यूएशन सेंटर होने की वजह से और जल्दी पेपर चेकिंग की वजह से जो है जल्दी ही रिज़ल्ट भी तैयार किया जा सकता है। तो अप्रैल के जो एंड तक या फिर मई के स्टार्टिंग में जो है वो रिज़ल्ट आ सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। इस तरह के वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शेयर कर दें फ्रेंड्स के बीच में और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे आपको वीडियो नोशन मिलते रहे। Thank you.